हेलो फ्रेंड्स मेरे चैनल माई ब्यूटी टिप्स में आप लोगों का फिर से वैलकम है जिसमें आज मैं आपको बताने वाली हूँ हाथो पैरो पर जमी मैल गंदगी को खतम करके हाथो पैरो को यद फिर पूरे शरील को गोरा करने का घरेलू तरीका जिसमें आज हम इस्ति एक चावल का आटा लेना है और इसमें चावल का आटा क्या करता है हमारी स्किन से काफी तेजी से डैड स्किन सेल्स को हटाता है गंदगी को साफ करता है दूसरी चीज आपको इसमें लेना है मुलतानी मिट्टी पाउडर इसको भी आप अपने घर पर बना सकते हैं या फिर म मातरा में जो हमारी स्किन को नैचुरली ब्लीच करता है स्किन से डैड स्किन सेल्स को हटा कर उसको गोरा बेदाग बनाता है चौधी चीज हमें इसमें लेनी है रोज वाटर यानि के गुलाब जल तो आप किसी भी अच्छी कमपनी का गुलाब जल ले सकते हैं इसमें भी हमें बस इतना ही लेना है जितने में हमारा ये पेस्ट बनकर रेडी हो जाए तो आप दरूरत के मताबिक उतना ले लीजिए और इस पेस्ट को बना करके रेडी कर लीजिए तो चलिए हमारा पेस्ट बन करकर रेडी हो चुका है इसको लगाने का तरीका मैं आप लोगों को बता देती हूँ तो आपको अपने शरीर पर लगा लेना है इसे हातो बर पैरो पर या फिर आप अपनी पूरी शरीर पर लगाना चाहते हैं इसको लगा लीजिए लगा कर आपको 2-3 मिनट इसको करनी है मसाज ताकि ये डीप ली हमारी इसकिन की अच्छे से सफाई कर सके जो मैल गंदगी टैनिंग है सारी खतम हो जाए और हमारी इसकिन गोरी चमकदार नजर आने लगे तो इसको आपको 15-20 मिनट लगा करके रखना है फिर साधे पाने से आप इसको वाश कर दीजिए फिर देखिएगा कि एक ही बार में आपकी इसकिन काफी अच्छे से गोरी हो चुकी होगी